So hello everyone and welcome to Apni Kaksha. आज हम करने वाले हैं डिफरेंशियल इक्वेशंस का लास्ट लेक्चर। ये लेक्चर नंबर 5 है। तो एक्चुअली एनसीईआरटी में ना ये वाला जो टॉपिक है ये आता है मेरा जनरल सॉल्यूशन पर्टिकुलर सॉल्यूशन के बाद, ठीक है। यानी कि टेक्निकली मुझे ये लेक्चर 2 बनाना चाहिए था इसका, बट क्योंकि जो ये टॉपिक है ये थोड़ा डिफरेंट है और इसके क्वेश्चंस कई बार एक दो अच्छे आ जाते हैं तो मैं एंड में करा रहा हूँ। ये आती है हमारी इक्वेशन। अगर तुम फिजिक्स के स्टूडेंट हो तो तुम्हें पता होगा ये क्या लिखा है मैंने। अब एक चीज़ देखो, एक कर्व देखो। एक्चुअली मेरे पास है x square plus y square equal to four square. ये क्या होता है? It represents a circle with radius 4 and centre 0 comma 0। ये देखो डायग्राम भी बना रखा है मैंने, ठीक है। अगर मैं 4 की जगह आर लिख दूं, एक वेरिएबल बेसिकली रेडियस डिनोट करने के लिए, तो इक्वेशन तो बन जाएगी x square plus y square equal to r square. Centre मेरा 0 ही रहेगा। क्यों? क्योंकि सेंटर रेडियस फॉर्म में जब हम सेंटर की बात करते हैं तो वो होता है x minus h whole square plus y minus k whole square. तो जो एच कॉमा के है वो मेरा सेंटर है, और अगर कुछ भी नहीं लिख रखा इसका मतलब इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स माइनस जीरो का whole square plus y minus zero का whole square equal to r का स्क्वायर। तो इसका मतलब zero comma zero centre, centre तो जीरो ही है। बट मुझे ये बताओ यार, आर तो कुछ भी हो सकता है ना, मेरा आर अब कोई भी वैल्यू ले सकता है, लिटरली कोई भी रियल नंबर ले सकता है। तो जितना आर मेरा बड़ा होता जाएगा उतना मेरा देखो सर्कल बड़ा होता जाएगा, राइट। तो मैंने मल्टीपल सर्कल्स बना दिए क्योंकि आर की वैल्यू तो कांस्टेंट है नहीं। Multiple circles with same centre and different radius, इसको हम कह सकते हैं family of circles with centre 0 comma 0, ठीक है। फैमिली ऑफ कर्व की ऑलरेडी यार हम काफ़ी बार बात कर चुके हैं, भले ही वो इंटीग्रेशन हो या फिर Differential Equation का ही पिछला लेक्चर हो, ठीक है। ये जो आर है ना, इसको हम कहते हैं आर्बिटरी कांस्टेंट। ये वर्ड थोड़ा फैंसी सा लग रहा होगा, कुछ नहीं, मतलब सिर्फ कांस्टेंट बोल दोगे तो भी चल जाएगा काम, ठीक है। ये जो आर्बिटरी कांस्टेंट है ये एक तरीके से वही है जो तुम्हारा इंटीग्रेशन में सी नहीं आता एंड में, जो मेरी कोई भी वैल्यू ले सकता है, राइट। एक और एग्जांपल देखते हैं। मेरे पास मैंने लिख रखा है y is equal to m x. अब मुझे 100% पता है कि ये 0 कॉमा 0 से पास होता है, इस बात में तो कोई डाउट ही नहीं है। क्यों? जनरल इक्वेशन होती है एम एक्स प्लस सी के फॉर्म में, और सी होता है मेरा वाई इंटरसेप्ट। अगर मेरा वाई इंटरसेप्ट एग्जिस्ट नहीं करता तो मतलब ओरिजिन से पास कर रही है मेरी स्ट्रेट लाइन, राइट। अब देखो मेरा स्लोप अगेन कुछ भी हो सकता है, मेरा स्लोप कुछ भी हो सकता है, राइट। तो इसका मतलब कोई भी मेरी एम की जो वैल्यू है उस पर डिपेंड करेगा कि मेरी इंक्लिनेशन क्या है लाइन की। फॉर एग्जांपल यार ये मेरा हो सकता है 30 डिग्री है, ये मेरा हो सकता है 70 डिग्री है, राइट। तो उसी हिसाब से मेरा एम क्या होता है, टैन थीटा, तो टैन 30 हो जाएगा एंड सो ऑन, तुम समझ रहे हो मतलब, ठीक है। तो इसको भी मैं क्या कह सकता हूँ, multiple straight lines all passing through origin, या फिर इसको शॉर्ट में लिख सकते हैं फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस, ठीक है। अब ये सब यार मैं क्यों बता रहा हूँ, मेरा तो मतलब मोटिव क्या था इस टॉपिक का, जो मतलब इस लेक्चर का जो टॉपिक है वो क्या है, formation of differential equations, right. तो ये सब मैंने क्यों बताया, अब यहाँ देखो इस लेक्चर में तुम्हें ना ऐसे ही कर्व्स दे रखे होंगे। For example x square plus y square is equal to c square, y is equal to m x plus c, x is equal to a sine omega t, मतलब ऐसे ऐसे कर्व्स जिसमें तुम्हें एक या एक से ज़्यादा कॉन्स्टेंट्स दिखेंगे। जैसे यहाँ सी एक कॉन्स्टेंट है, यहाँ एम और सी दो कॉन्स्टेंट्स हैं, यहाँ ए और ओमेगा भी अगेन दो कॉन्स्टेंट्स हैं। अगर तुम फिजिक्स के स्टूडेंट हो तो तुम्हें ये सब तो समझ आ रहा होगा यार, तभी मैंने पहली वाली इक्वेशन भी लिखी थी वो। X square plus y square is equal to c square की Differential Equation ऐसे बनेगी। अब तुम स्टेप वाइज देखते रहना ताकि क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं तुम्हें समझ आ जाएगा। तो सर्कल की इक्वेशन मुझे दे रखी है x square plus y square equal to c square. अब मैं क्या कर रहा हूँ, डिफरेंशिएट कर रहा हूँ दोनों साइड्स को विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। तो मेरा आएगा two x plus two y d y by d x equal to zero. Two को कॉमन ले लो, इक्वेशन बन गई x plus y d y by d x is equal to zero. ये कौन सी इक्वेशन है? ये एक Differential Equation है, राइट। तो ये इस कर्व की, ये इस कर्व की Differential Equation है। मुझे ये बताओ, मेरा एक कांस्टेंट था सी, ठीक है, हम इसको एलिमिनेट कर चुके हैं। तो मेरा जो बेसिक पर्पस होता है ना, मेरा मोटिव क्या होता है, सबसे पहले मुझे कांस्टेंट को या कॉन्स्टेंट्स को एलिमिनेट करना होता है और उसी के साथ मेरी ये Differential Equation बनती जाएगी। डिफरेंशिएट करते रहो करते रहो। अब एवं ही डिफरेंशिएट नहीं करते, मैं आगे बताऊंगा कितनी बार करना है, कैसे करना है, ठीक है। तो बेसिकली हमने f x y is equal to zero, ये एक्स वाई में इक्वेशन थी ना एक, ठीक है, इससे हमने क्या बना दिया, function of x y and y dash. तो यहाँ मेरा एक कांस्टेंट भी होना चाहिए था, बट क्योंकि एक्स वाई लिखूंगा मैं, कांस्टेंट को हटा के मैं डेरिवेटिव ले आया हूँ। हो सकता है वाई डबल डैश भी आ जाए यहाँ पे, हो सकता है वाई डबल डैश का होल स्क्वायर भी आ जाए यहाँ पे। बात समझ आ रही है? अब यार कुछ क्वेश्चंस देखते हैं ताकि तुम्हें चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाए। मुझे दे रखा है y is equal to m x plus c, यहाँ मेरे पास एम भी एक कांस्टेंट है और सी भी एक आर्बिटरी कांस्टेंट है। तो मैंने पहले डिफरेंशिएट किया, मेरे पास आ गया एम, मैंने फिर से डिफरेंशिएट किया, मेरे पास आ गया जीरो। तो d square y by d x square equal to zero, ये हमारा रिक्वायर्ड Differential Equation है। अब तुम बोलोगे यार मैं यहाँ क्यों नहीं रुक गया, मतलब मैं ये नहीं लिख सकता था d y by d x minus m is equal to zero, ये क्या एक Differential Equation नहीं होती? यार Differential Equation तो होती बट रिक्वायर्ड Differential Equation नहीं होती। कहने का मतलब यार मुझे जो ये आर्बिटरी कॉन्स्टेंट्स है ना, इन दोनों को एलिमिनेट करना होता है, ठीक है, तभी वो मेरी Differential Equation बन पाती है, मतलब उस गिवन कर्व की, राइट। तो मैंने इसको इसलिए एक और बार डिफरेंशिएट किया। यहाँ पर हमने दो बार डिफरेंशिएट किया है और नोटिस करना दो कॉन्स्टेंट भी थे, इसकी मैं आगे चल के बताऊंगा ऐसा क्यों है। इतना अगला क्वेश्चन करते हैं हम। अगले क्वेश्चन में दे रखा है y square is equal to four a x, इसको डिफरेंशिएट करो एक्स के रिस्पेक्ट में, तो इसकी differentiation two y, chain rule से वाई डैश, इसकी डिफरेंशिएशन फोर ए। अब यार एक गलती तुम यहाँ मत करना, कौन सी गलती? देखो अभी भी ये कांस्टेंट मेरे पास है, राइट। तो तुम ये मत कर देना कि इस चीज़ को फिर से डिफरेंशिएट कर दो। That is, अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करूँ तो यार होने के लिए तो हो सकता है सबसे पहले टू और टू काट दो, यहाँ टू ए आ गया, राइट, कि राइट हैंड साइड की डिफरेंशिएशन जीरो, और यहाँ तुम प्रोडक्ट रूल लगा सकते हो y y double dash plus y dash into y dash is equal to zero. क्या ये मेरी होगी Differential Equation? मैं बोलूँगा नहीं। ऐसा क्यों? याद रखो यहाँ एक ही कॉन्स्टेंट है, ठीक है। और एक और बात, अगर मैं लिखता हूँ y square is equal to four a x, तो क्या यहाँ से मैं ऑलरेडी एलिमिनेट नहीं कर पाऊंगा? ये देखो y square upon four x को मैं लिख सकता हूँ ए। अब इस ए की वैल्यू जो y square upon four x है, इसको बस यहाँ पुट कर दो। मैंने पुट कर दी और कुछ नहीं किया हमने, यहाँ से टू काटा, टू एक्स को मैं उधर ले गया, मेरी इक्वेशन आ गई, that's it. इसमें से वाई कॉमन ले सकता हूँ अगर नॉन जीरो मान रहा हूँ, तो मेरी इक्वेशन बन जाएगी ये। इसका एक और तरीका था यार करने का, कैसे? मैं डायरेक्टली क्या लिख सकता था, वाई स्क्वायर अपॉन एक्स को लिख सकता हूँ फोर ए, और अब मैं डिफरेंशिएट कर सकता हूँ, तो मेरा आंसर आएगा नीचे एक्स स्क्वायर, ऊपर कितना आएगा x into two y y dash, right, minus y square is equal to zero. अब ये जो इक्वेशन है नोटिस करो, और ये क्या ये डिट्टो सेम नहीं है? तो यही तो मेरी इक्वेशन मतलब आनी थी। अब नोटिस करो यार, वो जो कर्व की इक्वेशन है जिसमें एक कांस्टेंट है, वो सिर्फ एक डिफरेंशिएशन में उसके कॉन्स्टेंट्स एलिमिनेट हो पा रहे हैं, राइट, एंड जिसमें दो कॉन्स्टेंट्स हैं उसे दो बार डिफरेंशिएट करना पड़ रहा है, ठीक है। लेक्चर वन याद करो थोड़ा सा, उसमें मैंने कहा था कि order of Differential Equation is equal to number of constants in general solution. अब ये जो पूरी एक्सरसाइज है, ये जो पूरा हमारा लेक्चर है, इसमें हम क्या कर रहे हैं, जनरल सॉल्यूशन की मदद से हम Differential Equation को वापस ला रहे हैं। तो इसका उल्टा भी वाइस वर्सा ट्रू होता है, मतलब number of constants in a Differential Equation given Differential Equation is equal to order of Differential Equation. Actually number of constants in general solutions है, ये Differential Equation नहीं है। Number of constants in general solution is equal to order of the degree, ठीक है। तो यहाँ मैंने अगर देखा पहले क्वेश्चन में मेरा एक कांस्टेंट था, तो मैं एक ही बार डिफरेंशिएट करना पड़ा मुझे सिर्फ, ठीक है। इसका ऑर्डर कितना है, वन है। अगर मेरे दो कॉन्स्टेंट्स है एम और सी, तो इसका ऑर्डर कितना है, टू है। अगर मेरा एक कांस्टेंट है तो इसका ऑर्डर कितना है, वन है। अब यार थ्योरी तो इसमें इतनी थी, कुछ क्वेश्चंस करते हैं अच्छे से। पहला क्वेश्चन है एनसीईआरटी का एक example, form the Differential Equation representing the family of ellipses having foci on the x axis and centre at the origin. अब यूजुअली यार बच्चे ये सब कहीं छोड़ देते हैं बच्चे, पर इसमें होता क्या है, वर्ड प्रॉब्लम्स कह सकते हैं हम इनको, ठीक है। वर्ड प्रॉब्लम्स में तुम्हें स्टेटमेंट दे रखी होगी, कोई इक्वेशन कुछ नहीं दे रखी होगी, हमें खुद से सब कुछ बनाना होगा। तो सबसे पहले तो यार इक्वेशन ऑफ एलिप्स अगर थोड़ा बहुत भी इलेवेंथ का कोनिक्स याद है तुम्हें, तो होती थी x square upon a square plus y square upon b square equal to one, और एक और होती थी x square upon b square plus y square upon a square equal to one. Depending, ये देखो एक ये वाला एलिप्स होता था मेरा और एक ये वाला एलिप्स होता था, ठीक है। पर जो मेरा हॉरिजॉन्टल वाला एलिप्स होता था इसमें ही जो मेरे फोकस होते थे वो एक्स एक्सिस पे होते थे, तो यही वाला मेरा एलिप्स बनेगा। ये, ये मतलब कुछ भी बन सकता है, देखो शेप कोई भी हो सकती है ऐसे में, राइट। तो मेरा ए और बी तो कुछ भी हो सकता है। तो ये जो मेरी फिगर है ये रिप्रेजेंट करती है पूरी फैमिली ऑफ एलिप्सिस को, जिसकी हमारी बात हो रही है। अब देखो तुम्हारे पास इक्वेशन तो पड़ी है, सीधा क्या करो इसमें डिफ्रेंशिएट कर दो। Differentiating both sides of x square upon a square plus y square upon b square equal to one with respect to x we get two x upon a square two y upon b square d y by d x equal to zero. यहाँ से d y by d x को लिखो ये सब, ठीक है। उसके बाद एक चीज़ ध्यान दो, मैं d y by d x को सबसे पहले वाई डैश लिखना प्रेफर करता हूँ, थोड़ा क्लीन लगता है। और मैंने यहाँ से एक्स और वाई उठा के यहाँ ले आया। मैंने ऐसा क्यों किया है सोचो तुम। देखो अगर मैं डायरेक्टली यहाँ डिफ्रेंसिएशन करता, यानी कि फिर से डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंसिएशन करता, तो आता d square y by d x square is equal to इसकी पूरी डिफ्रेंसिएशन कोई ना कोई। क्या उससे मेरे कांस्टेंट एलिमिनेट होते हैं? नहीं, जबकि ऑर्डर बढ़ता जाता मेरा, बार बार डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, कांस्टेंट तो एलिमिनेट हो नहीं रहे। तो देखो क्योंकि मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि जितने मेरे कॉन्स्टेंट्स होते हैं पक्का मेरा ऑर्डर उतना ही होने वाला है, ये बात हमें पता है। तो मतलब इसका ऑर्डर दो ही होगा। तो हमारे पास सिर्फ दो चांसेस है डिफ्रेंशिएट करने के लिए। मतलब कभी भी अगर तुम ये वाले क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो ना यार, तो ध्यान दो, सबसे पहले अपना कर्व देखो, जैसे x square by square plus y square by b square equal to one, देखो कि कितने नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट्स हैं, और अपने मन में ये चीज़ बिठा लो कि अच्छा मैं उतनी बार डिफ्रेंशिएट कर सकता हूँ। तो तुम्हें खुद अपना मन से एलिमिनेट करनी पड़ेगी चीज़ें कैसे करनी है, देखते हैं एक बार। क्योंकि अब देखो मैंने ये सोचा इन दोनों को मैं इधर ले आता हूँ वेरिएबल्स को, यहाँ सिर्फ एक कांस्टेंट रह गया, अब तो हो जाएगा ना सॉल्व। अब अगर इसमें पूरे एक्सप्रेशन को डिफ्रेंशिएट करूँ और इसको करूँ तो इसका डिफ्रेंसिएशन सीधा जीरो आ जाएगा, और इसका डिफ्रेंसिएशन यार मेरा क्वोशेंट रूल से आ जाएगा ये, इतना तो तुम्हें आता होगा ना, एक्स स्क्वायर, एक्स को लिखूंगा इसकी डिफ्रेंसिएशन माइनस पूरे इसको लिखूंगा एक्स की डिफ्रेंसिएशन जो होती है वन। अब इसको तुम इक्वेट कर दो न्यूमरेटर को जीरो से, जो मेरी रिक्वायर्ड Differential Equation है। अगेन मैंने वाई डबल डैश को ये लिख दिया वापस से ताकि थोड़ा सा सही लगे। अब करते हैं एक और क्वेश्चन यार। Form the Differential Equation representing, again word problem है, representing the family of curves y square equal to m, m a square minus x square. अब मेरे को कर्व दे रखा है पूरा, तो और अच्छी बात है। बाय एलिमिनेटिंग, चलो ये तो क्वेश्चन में ही दे दिया कि तुम्हें एलिमिनेट करना ही है the arbitrary constants m and a. ये 2019 में बोर्ड्स में आया हुआ है ये क्वेश्चन, तो करते यार इसको। मेरे को दे रखा है वाई स्क्वायर की वैल्यू ये है, सबसे पहले तो मैंने इसको खोल दिया यार, ठीक है। मेरे पास दो कॉन्स्टेंट्स हैं, फिर से सबसे पहले क्या देखना है, दो कॉन्स्टेंट्स, तो यानी कि सिर्फ दो बार डिफरेंशिएशन अलाउड है, उससे ज़्यादा करनी ही नहीं है, वो गलत आंसर आएगा, ठीक है। तो मुझे बताओ इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये तो ऑफकोर्स मेरा आएगा two y into chain rule से वाई डैश, इसकी डिफरेंशिएशन जीरो, क्यों, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है पूरा, और इसकी differentiation minus two m x. Again यार अब मैं बेमतलब में एकदम से इसकी डिफरेंशिएशन और इसकी डिफरेंशिएशन नहीं करूँगा, मुझे क्या करना है यार, मुझे कॉन्स्टेंट्स को हटाना है, तो मैं क्या करूँगा, इस साइड कांस्टेंट को रहने दूंगा, इस एक्स को मैं ले जाऊंगा डिनोमिनेटर में। अब मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा आराम से, तो इसके डिफ्रेंशिएशन चेन प्रोडक्ट रूल से, क्वोशेंट रूल से ये आ जाएगी, इसकी ज़ीरो आ गई, न्यूमरेटर को ज़ीरो से इक्वेट कर दो, तुम्हारा आंसर आ गया। नोटिस करो कि यार लास्ट वाले का आंसर सेम था, कौन सा लास्ट वाला, एलिप्स वाला, इसका आंसर भी यही था, X Y double dash X Y dash whole square minus Y double dash, मतलब Y Y dash, again X Y double dash X Y dash whole square minus Y Y dash, यहाँ भी क्या था, Y Y dash is equal to zero. Same answer कैसे आ सकता है यार, इसका तो ये मतलब होगा मेरा कर्व भी सेम होना चाहिए। तो हाँ यार मेरा कर्व सेम है, इसके लिए तुम्हें मैंने लिखा जानने के लिए वीडियो देखना। तो कैसे ये कर्व सेम है, इसको मैं लिख सकता हूँ y square is equal to M A square minus M x square, फिर मैं लिख सकता हूँ y square plus M x square is equal to M A square, right. इसके बाद क्या मैं लिख सकता हूँ, y square upon M A square plus x square M x square by M A square, right, is equal to one, क्योंकि यहाँ मेरा एम ए स्क्वायर था, ये एम और एम को काटो तो मेरी इक्वेशन बन गई वाई स्क्वायर अपॉन, इसको मैं लिख सकता हूँ रूट एम ए का whole square plus x square upon A square is equal to one. क्या यार ये मेरा एक एलिप्स नहीं है, एलिप्स ही तो है, बात तो एक ही है, बस कॉन्स्टेंट्स को मैं चेंज कर रहा हूँ क्योंकि कॉन्स्टेंट्स तो वेरिएबल है ना मेरे, राइट। मतलब कंफ्यूज मत होना यार इन कॉन्स्टेंट्स और वेरिएबल्स में, काफ़ी डिफरेंट चीज़ है वो। अब करते हैं अब अपना अगला क्वेश्चन जो आ रखा है cbse 2018 में। Find the differential equation representing the family of curve. Again मुझे इक्वेशन दे रखी है इस बार, where a and b are constants. Again दो कांस्टेंट दे रखे हैं, इसका मतलब दो बार डिफरेंशिएशन होगी। शुरू करते बिना किसी देरी के, तो वाई दे रखा है a b a into exponential of b x plus five. Differentiating both sides with respect to x we get y dash is equal to this thing. अब देखो इस ए तो कांस्टेंट है, बाहर रहेगा, ई एक्स की differentiation e x, chain rule से बी एक्स प्लस फाइव की डिफरेंशिएशन बी। मुझे ये बताओ ये पूरी चीज़ तो मेरी वाई के बराबर है, तो मैंने इसकी जगह लिख दिया वाई, बी की जगह वी लिखा। अगेन मैंने क्या किया यार, मैंने सीधा डिफरेंशिएशन नहीं करी है, मैंने वाई डैश वाई को नीचे ले गया, इसके बाद इसको डिफरेंशिएशन किया और इसकी डिफरेंशिएशन की, ये तो ज़ीरो आ गई, और इसका न्यूमरेटर को ज़ीरो से इक्वेट कर दिया, मेरी Differential Equation आ गई है। इसका ऑल्टरनेट मेथड, ठीक है, अगर मेरा मन कर ही रहा है कि नहीं मुझे वाई को नीचे नहीं लेकर जाना, मेरे में इतना दिमाग नहीं चल रहा अभी, या फिर मेरा मन नहीं है बस, ठीक है, तो क्या करो, इसको फिर से डिफ्रेंशिएट कर दो, ठीक है। बी वाई की डिफ्रेंशिएशन कितनी हो जाएगी, बी वाई डैश। अब तुम बोलोगे इससे हुआ क्या, हुआ कुछ नहीं, पर मेरे पास बी की वैल्यू थी, कैसे थी वाई के टर्म्स में, मैं बी को लिख सकता हूँ वाई डैश अपॉन वाई। अब इस जगह वाई डैश अपॉन वाई को ले आओ, तुम नोटिस करोगे तुम्हारा आंसर सेम आएगा, इसको उधर ले जाओ और माइनस करो, डिट्टो सेम आंसर आएगा, आना ही था वो तो। करते यार अपना अगला क्वेश्चन जो आ रखा है cbse 2016 में। Form the differential equation of the family of circles in the second quadrants and touching the coordinate axis. Again इसमें कोई इक्वेशन नहीं दे रखी है, अपना दिमाग लगाना है खुद से। सबसे पहले तो डायग्राम बनाओ यार, मुझे दे रखा है कि मेरे सर्कल सिर्फ सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो ये देखो ये मेरे चार क्वाड्रेंट होते हैं, तो मेरा सर्कल सिर्फ यहीं लाई कर रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं होगा। मुझे एक और चीज़ दे रखी है, it is touching the coordinate axis. Actually question में ये दे रखा होगा एक्सिस, मतलब प्लूरल में दे रखा होगा। ऐसा क्यों? जब भी एक्सिस दे रखा हो इसका मतलब एक्स और वाई, अगर, अगर कुछ नहीं दे रखा हो ना, अलग से मेंशन ना कर रखा हो एक्स और वाई, तो इसका मतलब ये कि दोनों एक्सिस को टच कर रहा है। तो दोनों एक्सिस को टच कर रहा है तो कुछ ऐसा सर्कल होगा जो दो में बना रखे हैं। देखो इनमें से कोई भी हो सकता है, कितने मर्जी सर्कल हो सकते हैं, राइट। तो ये फैमिली ऑफ सर्कल्स है। तो इसकी इक्वेशन कैसे लिखेंगे? अभी के लिए मैं सिर्फ एक सर्कल बना रहा हूँ, बना दिया। मैं मान रहा हूँ कि ये जो मेरा सेंटर है ये है ओ, इसका जो कोऑर्डिनेट्स हो गए वो क्या हो गए, माइनस एच कॉमा एच, जहाँ मेरा एच एक पॉजिटिव नंबर मैं मान रहा हूँ, राइट। तुम बोलोगे यार ये कैसे आया? तो क्लियरली अगर ये मेरा इससे टच कर रहा है, ये इसको टच कर रहा है, इसका मतलब मेरी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस सर्कल के लिए टेंजेंट है। और अगर सर्कल के लिए टेंजेंट है इसका मतलब ये लेंथ मेरी रेडियस होगी, ये लेंथ भी रेडियस होगी, परपेंडिकुलर डिस्टेंसेस जो भी है। और अगर ये लेंथ मेरी एच है तो ये भी लेंथ एच होगी। यहाँ मैंने माइनस इसलिए लिखा है क्योंकि वो नेगेटिव एक्स एक्सिस में है, राइट, इस वजह से लिखा है मैंने। प्लस भी लिख सकता था, कुछ जा नहीं रहा था उससे। अब मुझे ये बताओ, ओ ए ओ बी तो मेरा एच के बराबर है, सेंटर रेडियस फॉर्म से इक्वेशन क्या हो जाएगी सर्कल की, x minus h whole square plus y minus k whole square equal to r square. यहाँ मेरा एच क्या है, माइनस एच, तो x plus h whole square y minus h whole square equal to h square. मेरा रेडियस भी एच है। उसके बाद क्या करो, इसको एक बार ओपन कर दो, ए प्लस बी का whole square, a minus B का whole square, h square. H square h square cancel करो सबसे पहले, जरूरत नहीं है वैसे तो उसकी, सीधा डिफ्रेंसिएशन करो, ठीक है। तो टू एक्स इसकी जीरो, इसकी कितनी आ गई टू एच, इसकी टू वाई, चेन रूल से वाई डैश, इसकी जीरो, इसकी डिफ्रेंसिएशन माइनस टू एच और y dash, right, is equal to zero. अब क्या किया है मैंने, कुछ नहीं किया, वाई डैश को कॉमन लो, या एक्चुअली वाई डैश को कॉमन मतलब एच को कॉमन लो। एच मेरा यहाँ और यहाँ आ रहा है, बाकी सब इन दोनों टर्म्स में चार टर्म्स है मेरे पास। तो मेरे पास यहाँ से तो आ गया two x plus two y dash dash, तो मैंने यहाँ लिख दिया two x plus two y double dash, मतलब सिंगल डैश, और क्योंकि टू मेरा हर टर्म में था तो मैं टू को हटा सकता हूँ। तो x plus y y dash is equal to, उसको उस साइड ले जाओ दूसरी साइड, तो ये चीज़ मेरी प्लस में हो जाएगी, यानी कि वाई डैश मेरा प्लस में हो जाएगा और यहाँ प्लस माइनस वन आएगा, ठीक है, तो वाई डैश माइनस वन, तो एच की वैल्यू कितनी हो गई, divided by y dash minus one. इसको तुम मार्क कर लो। अब एक चीज़ बताओ, तुम बोलोगे यार Differential Equation कैसे निकलेगी भाई, देखो एच की वैल्यू तो ये आ गई, क्या मुझे इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करना है? क्योंकि देखो अगर मैं इसको अब डिफ्रेंशिएट कर दूंगा तो ये चीज़ जीरो आ जाएगी और मेरी Differential Equation बन जाएगी एक, बट क्या वो सही होगी? नहीं, क्योंकि मेरे को अलाउड क्या है, मुझे यही अलाउड है कि सिर्फ एक बार डिफ्रेंशिएशन करनी है मुझे। ऐसा क्यों? क्योंकि एक ही तो कांस्टेंट है, सिर्फ एच है मेरा।
तो क्या करेगा यार फिर, कोई ऑप्शन है हमारे पास? एक चीज़ है, जो इनिशियल इक्वेशन दे रखी थी वन की, अगर मैं इस एच की जगह, इस एच की जगह और इस एच की जगह मैं इस पूरे एक्सप्रेशन को डाल दूं तो क्या मेरा एच एलिमिनेट नहीं हो जाएगा अपने आप? और क्योंकि डिफरेंशियल्स भी पड़े हैं यहाँ पे वाई डैश, तो मेरी इक्वेशन Differential Equation भी बन जाएगी। तो बस हमें यही करना है, मैंने डाल दिया एच की जगह ये सारी चीज़ें, इसको ऊपर ले गया, सॉल्व किया ढंग से, और क्योंकि डिनोमिनेटर सब में सेम है तो वो हट जाएगा। तो ये होगी मेरी रिक्वायर्ड Differential Equation, राइट। अच्छा क्वेश्चन था ये वाला। करते हैं यार अगला क्वेश्चन जो cbse 2015 में आया हुआ है, ये काफ़ी आसान है। इसमें मुझे क्या दे रखा है, find the differential equation representing the family of curve v is equal to a by r plus b, जहां मेरे ए और बी आर आर्बिटरी कॉन्स्टेंट्स। तो ऑफकोर्स यार मेरे को वी और आर में रिलेशन लेना है, जैसे d v by d r, d square v by d v square, d r square. और क्योंकि मेरे पास दो कॉन्स्टेंट्स है तो मैं दो बार डिफ्रेंशिएट कर सकता हूँ, मेरे पास इतनी परमिशन है, ठीक है। तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया, इसकी डिफ्रेंसिएशन करी, इस आर स्क्वायर को मैं इस साइड ले गया, यहाँ बचा मेरा सिर्फ कितना ए, एक्चुअली बचा क्या है मेरे पास minus a, but it is the same thing. ऐसा क्यों? अब इसकी डिफ्रेंसिएशन कर दो और इसकी डिफ्रेंसिएशन करो, क्योंकि मैं एक और बार कर सकता हूँ। तो ये आ गई जीरो, इसकी डिफ्रेंसिएशन क्या आएगी प्रोडक्ट रूल से, फर्स्ट इंटू सेकंड की डिफ्रेंसिएशन प्लस सेकंड की differentiation into first is equal to zero is the required differential equation. काफ़ी फट्टू क्वेश्चन था, शायद एक नंबर में आया था, एक या दो, ठीक है। जो उससे ऊपर वाला आया था वो पक्का चार मार्क्स का वाला आया था। अब करते हैं यार अगला क्वेश्चन, हमारा लास्ट क्वेश्चन आज का। Form the differential equation having y is equal to sine inverse x whole square plus a, a cos inverse x plus b, where a and b are constants. ये एक एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ये मैं ऑलरेडी एग्जाम्पलर की वीडियो में तुम्हें ये सब मिल जाएगा, बट यहाँ भी मैं करा रहा हूँ जस्ट फॉर प्रैक्टिस। कितने कॉन्स्टेंट्स हैं? दो, मतलब दो बार डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। पहली बार किया, मेरा आंसर आ गया ये, राइट। अब मैं राइट अवे डिफ्रेंसिएशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को, मेरे को ए को हटाना है, बी तो हट गया, मेरा बी पहली बार ही में हट गया इसको डिफ्रेंशिएट करके। अब क्या करो, क्योंकि मेरा डिनोमिनेटर सेम आ गया बाय चांस, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, डिनोमिनेटर को इधर ले जाओ और ये आ गया two sine inverse x minus a. अब क्या करो, टू साइन इनवर्स एक्स को भी इधर ले जाने की जरूरत नहीं है, अब तो सीधा ही डिफ्रेंशिएट कर दो। इसकी डिफ्रेंसिएशन क्या होगी, फर्स्ट की differentiation into second function plus second की डिफ्रेंसिएशन, ये पूरा चेन रूल से into first function is equal to इसकी डिफ्रेंसिएशन ये, ए की डिफ्रेंसिएशन जीरो, राइट। तो बस अब तो ये सॉल्व हो गया पूरा। क्या करो, वन माइनस एक्स स्क्वायर एक और मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, ऊपर नीचे डिनोमिनेटर में तो सेम है, वो हट जाएगा, टू और टू भी कट गया, ये आ गई मेरी रिक्वायर्ड Differential Equation. तो ठीक है यार, इसी के साथ हमारा पूरा Differential Equation के सारे लेक्चर्स समाप्त होते हैं। तुमसे मिलेंगे अगले चैप्टर में जो होने वाला है मैट्रिक्स।